तो हमारा जो चैप्टर चल रहा था सर कौन सा चल रहा था देट इस ब्रांच ब्रांच में हमने एक सिंपल वाला पैटर्न कर लिया है ना सिंपल कौन से वाला चलो वह इस तो आ जाएगी एक बार दूर क्लूस कर देना तो देखें बहुत कम समय बचा है और बहुत कम समय के अंदर बहुत कुछ करना भी है आपने बहुत टाइम कितने क्लास के चुट्टी हो गई दो या एक दो हो गई फैस्टिवल की वह से देखो अब इसके अंदर हमने क्या देखा था कि भाईया ब्रांच में हम डेटर सिस्टम करेंगे जिसमें कॉस्ट वाला सिस्टम एक से तीन कुश्चन हो गये हैं और एक इन्व पॉइस प्राइस का ठीक है इसके कुछ कुछ इसके कुछ फॉर्मिट वगएरा हमने लास्ट लास में दीख लिए थे चलिए आज आईए चैप्टर का नाम है हमारा ब्रांच और ब्रांच में हमारा जो मैथड चल रहा है that is डेटर सिस्टम और डेटर सिस्टम के अंदर दो पार्ट थे हमारे एक था हमारा कॉस्ट की उपड़ जो कि हमने कंपलीट कर लिया है और एक है हमारे किसके उपर सर एक इन्वॉयस प्राइस invoice price और इसको short form में मैंने कहा था मैं क्या नाम दूँगा IP तो चलिए पहले हम invoice price देखते हैं कि what is the invoice price देखो हमने goods को मान लेते हैं 100 रुपे का खरीदा इसे purchase किया इसको बोला जाएगा हमारा cost price और इसको मैंने branch को बोला कि भाईया तू इसको बेची हो branch को इसको बोला कि इसको बेचना है तरको 120 में इसको हम बोलते हैं selling price और accounting की दुनिया में ब्रांच की दुनिया में इसको क्या बोलेंगे सर invoice price क्या बोलेंगे इसको तो सबसे पहले तो आपको invoice price समझना होगा कि invoice price है क्या तो यानि जो selling price होता है उसको क्या बोल देते हम invoice price मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूँ cost के अंदर हमने 20% जोड करके बेचना है मतलब कई बार यहां पर मैंने बता दिया कि मैंने बेचा है 120 का तो आपको समझ में आ गया सर 120 रुपे invoice price लेकिन अगर मैं बोलता कि cost प्लस 20% पर बेचना है आपको तो आपको ये 120 भी खुद ही निकालना पड़ेगा cost कितने का है 100 का और 20% एड कर दोगे तो कई बार invoice price आपको सीधा ना देके आपको इस format में दिया जाएगा ठीक है तो सबसे पहले हमारा इसी को invoice price कहलो IP price कहलो कई बार markup price भी हम बोल देते हैं बाकि invoice price सबसे popular है यही बोला जाएगा तो यहां तक हमें पता चल गया कि हम cost price क्या होगा और invoice price क्या होगा invoice price आपको given भी हो सकता है और बनाना भी पढ़ सकता है ठीक है ना अब हम बात करेंगे एक word और use होने वाला इसके अंदर बहुत popular है जिसको आपको समझना होगा that is word है हमारा loading या फिर इसको बोलते है stock reserve stock reserve ठीक है loading या stock reserve हम इसका मतलब क्या है simple सी बात है profit का हिस्सा यानि profit को ही अब हम क्या बोल देंगे loading बोल देंगे या फिर क्या बोलेंगे stock reserve के नाम से जाना जाएगा मतलब सर जैसे for example मैंने 100 रुपे का एक cost था मैंने बोला इसको बेचना है आपने आपको sold करना है कितने का 120 रुपे का इसको क्या नाम दिया गया that is इसको क्या नाम दिया गया invoice price अब इसके बीच का जो difference है इसके बीच का जो difference है that is आपका है 20 रुपे normal बोल चाल में हम इस 20 रुपे को क्या बोलते है profit लेकिन ब्रांच की दुनिया में इसको क्या बोलेंगे loading या फिर stock असर ठीक है ना तो कुछ कुछ टेकनिकल वर्ड चेंज हो गये है और उसके साथ साथ देखा जाए तो फिर हमें इस चैप्टर में यूज करना है max to max समझ में आ रही है बात आपको तो अभी हमने क्या देखा loading और क्या देखा invoice price मैं कुछ questions आप से पूछता हूँ question आप जवाब दीजिएगा जितने बच्चे live भी हैं वो सब जवाब देगे मैंने कहा मेरा cost पंदरा सो का है और मुझे जो sold करना है यानि जो मैं sold करने के लिए send to branch करूँगा वो करूँगा मैं cost plus 20% तो मुझे आप invoice price बताईए और मुझे आप loading बताईए दो point मैंने question mark में रखा हूआ है invoice price बताईए और loading बताईए तो बताईए invoice price क्या है जितने बच्चे live है फटा फट जवाब देदीजिए invoice price अगर यहां तक समझ में आये बता दोगे नहीं आये तो नहीं बता पाऊगे invoice price क्या है हमारा अठारा सो रुपे हमारा invoice price होगा कैसे सर प्लस तीन सो रुपे एड़ कर देंगे देट इस अगर नहां का जवाब अगया कोमल डाउट किस नंबर पर ले सकते हैं सॉल्व नहीं हो पा रहा अभी बता दूँगा कॉमल आपका एक डाउट आया था आईपी प्राइस से ही लेके ब्रांच का मैंने देख लिया है वे डिसकस कर लेंगे अब मैं जानना चाहता हूँ बताइए यहां पर लोडिंग कितना है तो लोडिंग कितना है सर दीन सो रुपए का क्या है लोडिंग लोडिंग अक्षे का जबाव आ गया थीन सो रुपए तो आपको यह समझ में आ गया कि लोडिंग कैसे नंगा लेंग इन वाइस प्राइस अब इसको ठोड़ासा मोडिफिकेशन करके अलग तरीके से हमें loading निकालना mainly सीखना है, ठीक है, चलिए आगे आते हैं, कई बार, जैसे मैंने कहा, मेरा selling price, question number one, मेरा selling price है, 100 रुपए, और जो है, cost plus 25% है, ठीक है न, जो goods भीजा गया, cost plus, तो आपको loading बताना है, loading का मतलब profit बताना है, ठीक है, तो इस situation में देखा जाए, सर ये cost के उपर 25% है, और ये दे रखा है आपका inverse price है, तो यहाँ पे loading निकालना थोड़ा सा difficult हो, या फिर मैं इसको और simplicity से लेके चलता हूँ, चलो, मैं loading को अभी loading ना भोलके, मैं gross profit का ही नाम दे रहा हूँ, ताके आप समझ जाओ, ठीक है, अभी gross profit का ही नाम आप दिमाग में रखना, मैंने कहा GP on sales 10%, आप बताइए मुझे cost कितना होगा, आप बताइए मुझे profit कितना है तो आपका जवाब होगा sir, GP किसके उपर है, sale, और देवी क्या रखा है, sale, तो 10% इसके उपर, यानि आपका 10 रुपे, cost क्या होगा, 10 रुपे profit अगर 100 रुपे में से कमाते हैं तो 90 रुपे, question number 2, अगर मैंने बोला, selling price मेरा 100 है, और GP on cost है 25%, तो आपको cost निकालना है, और आपको GP निकालना है, यानि profit निकालना है, तो अब यहाँ पे आप directly इस पर 25% नहीं लगा सकते, यहाँ पे बदल जाएगा, क्यों, क्योंकि यह किसके उपर GP है, cost के उपर, और यह क्या है हमारा, दोनों चीज़े अलग है, यहाँ पे दोनों यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमें, let x करना पड़ेगा, जो की simple तरीका है, that is हम क्या करेंगे, sales is equal to, cost plus में, sir sales दे रखा है, 100 रुपे, cost नहीं पता, तो x मान लो, plus GP, cost के उपर कितने percent है, 25, तो यह हो जाएगा, x, y, और अब जब आप इसको solve करोगे, तो x का value आ जाएगा, हमारा 80, x का value क्या आ जाएगा, 80 आ जाएगा, now again आपका 80 cost आ गया, तो GP आपको पता चल जाएगा, peace, समझे, ऐसे ही दूसरा part हो सकता है आपके पास, suppose करो, मैंने cost दिया, और GP मतलब loading है, GP on cost है, 20%, अब आप से मैंने पूछ लिया, selling price, and gross profit, तो अब सर ये भी cost है और ये भी cost है, दोनों match हो गए, तो अब 20% directly इसी पे निकाल देंगा, जब match हो जाए, तो direct, तो 20% निकाल के cost में अगर profit जोड़ दो, तो sale होगा, that is 120, और ये आपका कितना हो जाएगा, बीच का difference, 20, question number 4, question number 4, माल लेते हैं, हमारा cost again कितना है, सर, 100 रुपे, और मैं कहूं, GP on sales, that is 20%, GP कितने percent है, now, अब हमें ये अलग है, ये sales पे है, और ये क्या है, cost है, ऐसे situation में हमें क्या करना होगा, ऐसे situation में वही equation ले लेते हैं, that is, आपका sales is equal to cost plus में cross profit, तो सर, sales कितना है हमारा, नहीं पता, इसको मान लो, x, cost 100 रुपे हैं, और GP sales का है, तो x by 5, x को इस side लिया होगे, तो x minus में x by 5 हा जागा, मैं समय मान के चल रहा हूँ कि थोड़ा बहुत तो आपको आता ही है calculation, आप इसको solve करोगे, तो 4 x divided by 5 और is equal to रह जाएगा 100, अब सबको solve करोगे, तो क्या आएगा, 125 तो आपका आजाएगा 125 इधर लिख जाते हैं, इधर आ गया हमारा sales और sales आजाएगा, x that is 125 तो हमारा जो GP आ जाएगा, वो आ जाएगा 25, पहले यह देखिए, अब हमें exam में इतना time नहीं है करने का, इसको हम shortcut पे लेके आते हैं, कुछ एक terms, देखो इस वाले point के अंदर और इस वाले point के अंदर तो आपको shortcut के जौरत ही नहीं है, क्योंकि यह तो सीधा सीधा calculator पे निकालना है, आपको shortcut चाहिए जब आपको SP और cost हो और cost और SP हो, ठीक है, तो कुछ एक percentage है, जो examiner ने कसम खा रखा है, कि भाईया हमें यही percentage पूछना है, तो आप याद ही कर लो उसको, यानि आपको sales के उपर, या फिर हम पहले cost पे ले लेते हैं, cost के उपर और sales के उपर, अगर cost पे मैं 25% बोलूँगा, तो sales पे automatic 20 हो जाएगा, अगर cost पे 33.333% बोलूँगा, यहाँ पे automatic सीधा 25% निकाल देना है, अगर यहाँ पे 50% बोलूँगा, तो आप यहाँ पे 33.333% निकाल देना है, अगर मैं यहाँ पे 66.666 बोलूँगा, तो यहाँ पे 50% निकाल देना है, यहाँ एग्जामनर ने, यही मैंने तो जादा percentage लिख दिया फिर भी, और अगर मैं, यहाँ जाओ भई, अगर मैं 16, सरी, 20% बोलूँगा, तो आपने 16.666% यहाँ इसके अलावा एग्जामनर कुछ भी नहीं पूछेगा, सिंपल से बात है, सर अपलाई कैसे करोगे इसको, देखो इन दोनों पॉइंट पे तो कोई जरूरत ही नहीं अपलाई करने का, अब मान लेते हैं हमें cost दे रखा था, और sales पे कितना 20% था, तब हमें पता करना है, अगर sales पे 20 हो, तो हम इसको convert कर लेंगे cost पे, तो sales पे 20 हो, तो cost पे कितना होगा, 25, तो देखो 100 पे सीधा 25 निकालके आप पहुँच सकते हैं यहां पे, यानि आपको इतनी सारे काम करने की कुछ ज़ूरत नहीं है, सेम दूसरा इस पे आजाओ चलो, sales अब यहां cost पे कितना है, 25, आपको पहुचना है sales के उपर, तो cost पे अगर 25 हो, तो sales पे कितना होगा, 20, तो simple देखो, आपने इस पे 20 निकालके, 80 करके कर लिए, समझ मैं यही बात, आपको इसको कैसे apply करने हैं, तो any amount, percentage बता दिया, तो इस हिसाब से आपने apply करना है, तो यह चीज़े आप याद कर लो, और मैं तो मानता हूं कि practice करते करते आपको यादी हो जाना है, ठीक है न, आपके किताब में भी ऐसे कुछ questions दे रखे हैं, जिसके उपर बोला गया है कि एक बार practice करके बताओ, sir calculator कौन सा use करना है, normal calculator use करना ह आपको जिसके उपर text की वगरा नहीं हो, simple सा है, जो आप ले लो तो better है, और अभी से practice कर लो, नहीं तो exam के अंदर बच्चे बटन ही ढूंडते रह जाते हैं, तो अभी से practice करोगे तो ठीक रहेगा, ठीक है, तो यह कुछ एक point है, एक question आप से पूछ लिया जाए, इसके औ समझ में नहीं आ रहा है, सबसे आसान तरीका यह वाला होता है, थोड़ा lengthy होता है, लेकिन accurate answer समझ में आ जाता है, और जिसको दोनों समझ में आ गया, वो follow कर सकते हैं, अब इसके अंदर कई बार और भी shortcut आता है, तो questions के बीच बीच में हम use करेंगे, ठीक है न, चलिए, पास कुछ बातें बदली जाएंगे, सर क्या चीज़ें बदलने वाला है, अभी देख लिजें, बता देते हैं, क्या बदलेगा इसमें, इस ब्रांच अकाउंट, ठीक है, यहां अगें पर्टिकुलर, यहां माउंट, और यहां माउंट, देखें, पहले क्या करते थे हम, अब भी वही करेंगे, यहां पर लिखते थे, opening, balance, जितने भी assets के opening balance हैं, इधर लिख लिया करते थे थे, है न, और सर, assets के opening balance में क्या क्या था, जैसे, बैंक हो गया डेटर हो गया स्टाउक हो गया पैटी कैश हो गया एंड बहुत सारे और भी एसेट्स होते हैं लिखने लगेंगा तो पूरी शीटी भर जाएगी हमारी तो है न जोसे फरनीचर हो गया अब मोटर कार हो गया मसेंरी हो गया बहा सारे एसेट्स ने जो यूजेबल है वो हमने लिख हां सेम हमें इसके कलोजिंग बैलेंस को भी सड़िखना होते हैं अ कर साफ क्लोजिंगं बैलेंस क्लोजिंग में में भी क्या आजाएगा अगेन रिपीट हो जाएगा कि पैंक है कि टेटर कि स्टॉक कि पैटी कैश और यह सारा क्लोजिंग बैलन्स सीधा बाहर लिख लीजिए या फिर अंदर क्याल्कुलेट करके डायरेक्ट बाहर लिख लीजिए यही सीखा था कुछ चीजे और लिखे जाते थी वो भी लिख देते हैं बिल्कुल एक्जेक्ट मैं पिछले वाला पहले फॉर्मिट बना दूँ आपके लिए कुछ चीजे और भी लिखे जाते थी देटेस यहाँ पे हैं गुट्स सेंट अब भी लिखा जाएगा और कुछ एक्सपेंस लिखे जाते थे एक्सपेंस पेड़ वाए जो एक्च ओ पेड करता था यहाँ हो सकता था रेंट हो सकता था इसालरी एक्सेक्टर लिख लेते पैटि कैश भी लिख देते हैं पैटि कैश एक्सेक्टर ठीक है न अब देखें आगे इन सभी का जो भी टोट्लिंग रहता था वो हम यहां कर देते हैं यह कर देते हैं और बाइ साइड में एक और पॉइंट आ जाता था क्या पाइर में इसके अंदर कैश सेल्स और कलेक्शन जो भी आता था अमाउंट यह था और एक पॉइंट रहे गया क्या जाता था भाइ इतना आपको पूरा है इसके बाद इसमें से क्या निकल जाता था प्रॉफट या लॉस अब मजे की बात है कि आप जितनी भी चीजे लिखी जाएगी यह आईपी पे लिखा जाएगा किस पे लिखा जाएगा आईपी का मतलब क्या होता है इन्वाइस प्राइस यानि सेलिंग प्राइस यह भी सेलिंग प्राइस पे होगा और सर यह तो सेलिंग प्राइस पे होता ही होता है और यह भी आईपी पे होगा और सर यह भी आईपी पे होगा यानि सब कुछ selling price पर अब आप देखो अगर मैं अपने ट्रेडिंग account बनाओं और सब कुछ selling price पर रखूं तो क्या problem आईगी देखना ट्रेडिंग account आपने किया है मैं एक छोटा सा example ले रहा हूं फिर आप समझ जाओगे जो मैं आगे करूँआ इसके बाद step clear हो जाएगा कि सब्सक्रों कि मैंने गुड्स पर्चेस किया है कि इस हजार रुपए का इसमें तीन सो रुपए का profit रखूंगा और बेचूंगा कितने का तीरा सो रुपए का ठीक है अब मेरे पास opening stock है जिसकी कीमत 200 है और इसमें 100 रुपए का profit है that is कितने आ गए तीन सो रुपए आ गए ठीक है अगर मैं बात करूँ तो तेरा सो और मैंने गुड्स को जो सेल किया है सेल्स नगद कैश जो भी हो सेल की बात करें तो सेल मैंने 800 कर दिया है करेक्ट 800 रुपए का तो यह तो अल्रेड़ी आई पी पे हैं और मेरे पास जो closing stock है closing stock है जिसकी कीमत 168 जिसकी कीमत 600 है और उसके उपर 200 का profit है तो यानि अब मैं आपसे closing stock का IP पूछू तो आप बताओगे 800 अगर मैं goods purchase का IP पूछू तो आप बताओगे अगर मैं opening stock का IP पूछू तो बताओगे और sales तो IP पे ही रहता है अब मैं अगर इसको trading account में हर किसी को IP पे ले लूँ ओपनिंग स्टॉक तो सर ओपनिंग स्टॉक कितने का है IP पे ही लूँगा मैं तो ओपनिंग स्टॉक बताओगे जब सेल्स कितना लूँगा मैं अब टोटल करो कितने हो गए और इधर टोटल कितने हो गए तो प्रॉफिट तो निकलेगा ही ने कभी लाइफ में प्रॉफिट तो तब निकलता है ना जब सेल्स हमारा ज्यादा वेल्यू का हो और पर्चेज अब तो हमने क्या करा पर्चेस को भी सेल्स के वैल्यू के खड़ा कर दिया यानि ये साइड और ये साइड इकुलेंट कर दिया हमने तो कभी लाइफ में प्रॉफिट आएगा नी इसका मतलब सर इसको आप सेलिंग प्राइस पे मत दिखाओ इसको किस पे दिखाओ लेकिन ब्राँच कहता है तुम सेलिंग प्राइस पे दिखाओ तो भाई प्रॉफिट कहां से आएगा तेरा तो इससे बचने के लिए ब्राँच ने बोला मैं सेलिंग प्राइस पे बोल रहा हूँ इसका दूसरा उपाए सुनो बोला गया भया इसके अंदर जितना profit है ना इसमें से minus करने के बजाए आप उसको opposite side में अगर लिख दो ना उसका profit का हिस्सा तो वही minus हो जाता है जैसे इसके उपर profit 300 रुपए है तो यहां पर लिख दो loading कितने रुपए लिख दो? 300 opening stock में भी profit जुड़ा हुआ है कितना profit जुड़ा हुआ है 100 रुपए है इसके opposite side लिख दो सर सेल्स में तो profit होता ही तो इसमें से profit निकाल तो सकते नहीं closing stock भी खा नहीं है आप ही के पास पढ़ा हुआ है इसमें profit जुड़ा हुआ है opposite side लिखो कितने हो गए? 400 अब जब आप करोगे ना तो आपका इस situation में सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट किसके अंदर इंक्लूड रहे गया अच्छा 200 है closing stock का profit कितना है 200 है अब आप टूटल जब करोगे तो आपका टूटल देखो क्या है अब मैं अगर बोलू के सर परचेस के अंदर तीन सो रुपए profit जुड़े वे सही बात है लेकिन मैंने इसके opposite side जब तीन सो लिख दिया तो आप profit जुड़ा हुआ नहीं है अब आप actual डिजिट निकाल सकते हो जैसे की 1900 और इधर भी क्या आएगा 1900 और इधर कितने है 1800 तो profit कितने का आगया 100 रुपए इसी question को आप बिना वैसे कर लोगे अगर मान लेते हैं मैं इसके side में लिख देता हूँ अगर हम इस question को पहले करते जैसे नॉर्मल ट्रेडिंग में करा करते थे तब भी 100 ही आएगा देखो हमारा यहां 600 आजाएगा यहां इसकी जगह पर क्या आजाएगा और पर्चेस के जगह पर क्या आजाएगा 1000 आजाएगा ओपनिंग स्टॉक की जगह पर क्या आजाएगा दो सो आजाएगा वैसे कर लो आठ और ची चौदा सो चौदा सो में से आप कितने माइनस कर दोगे बारा सो और कुछ भी रहे गया क्या सो दो सो परचेस कितना लिया हजार क्लोजिंग कितना लिया च्छे सो सो कितने होगे आठ सो और ची सो चौदा सो और चौदा सो में से कितने माइनस करोगे ata पर रूख ज़ाओ देख लेते toujours हजार वैसे टोटल गलत बताती हो आज देखो ये दो सो ठीक है और वैसे वी कितना है हमारा तो मतलब सर मुद्दे की बात है इस अकाउंट में भी कुछ ऐसा ही करना पड़ेगा तो हम ऐसा क्या काम करें इस अकाउंट में के जो यह सेलिंग प्राइस पे हुआ ओटोमेटिक कॉस्ट बन जाए क्या काम करोगे सर इसके उपर जो भी प्रॉफिट का हिस्सा है उसको अप से काम होंगे तो वह चीज़े मैं यहां पर लिख देता हूं कुछ गिंती के चीज़े हैं बाकि डेटर वेटर अकाउंट सब वही सेम रहेगा सर उसमें कोई बदलाब नहीं है तो सर लोडिंग वोडिंग की बात कर रहे थे हम तो एक तो निकलेगा बाइज क्लोजिंग स् किस पर क्लोजिंग पर और किस पर निकालोगे स्टॉक रिजर्व किस पर जीएस लिख रहा हूं जीएस का मतलब गुट सेंट पर ठीक है इसके बाद अब इधर वाली चीज़ों को इधर लिख देंगे तो स्टॉक रिजर्व किस पर टोंड रिजर्व किस पर स्टॉक रिजर्व किस पर निकालोके यदर से प्धर से रिटं पर गुड़्स return पे बाकी सर अब sales पे नहीं निकालोगे sales पे निकाली देंगे तो फिर cost पे हो जागा फिर नहीं आएगा profit समझ रहे हैं बात को यानि इन item पे दो इधर और दो इधर यह 4 item है जिसके उपर आपको क्या निकालना है stock, reserve, क्यों निकाल रहे हैं क्योंकि पहले से सब कुछ selling price पे है तो profit नहीं निकलेगा और अगर हमने उसको cost पे convert कर दिया तो हो जाएगा तो मैं कह सकता हूँ कि अगर इसके अंदर का loading कहलो या profit कहलो या stock reserve opposite side में लिख देते हैं तो भले ही यह selling price पे given हो लेकिन अगर इसके opposite side में इसका profit लिख देंगे तो automatic किसमे convert हो जाएगा वो cost में किसमे convert हो जाएगा वो cost में हाँ बिलकुल previous format है अब अगर आप देखोगे पिछला format मैं आपको दिखाता हूँ सर पिछले format और इस format में क्या बदलावाया यह देखें exactly पिछला ही format है यह debtor account वही बनेगा इसमें कुछ नहीं exactly सबकुछ opening closing यहां normal loss नहीं लिखा मैं लिख देता हूँ ठीक है सबकुछ वही है और अब आपने क्या करा है इस format के अंदर बस दो चीज़े add-on कर दिया sir क्या add कर दिया loading एक ही चीज़े और sir normal loss abnormal loss भी रहेगा बिल्कुल हां रहेगा important पार्ट है इधर लिख देता हूँ अच्छा इधर opening stock आएगा हाँ यह opening आएगा ठीक है normal loss इसके उपर भी loading निकलना होता है लेकिन इसके उपर हम star बना देते हैं जब question में आएगा तो ज़्यादा हमें समझ में आएगा ठीक है और ऐसा नहीं के question में नहीं आएगा आएगा जरूर तो यह क्या हमारा format है sir किसका format है यह जब हमारा चीज़े invoice price पर होगा तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं यह यह चीज़े क्यूं बता रहा था क्यूंकि आपको हर बार profit निकालना पड़ेगा ठीक है ना अब सपोस करो कई बार आपको मैंने बोला के goods मैंने भीज़ा है आप यहां पर कॉस्ट नहीं लिखोगे ओलवेज क्या लिखोगे invoice यानि यह जो branch account बना रहे हैं यह किस पर बन रहे हैं हमारा IP यानि invoice price ठीक है लोडिंग क्या कहते हैं stock reserve क्या कहते हैं और invoice price क्या कहते हैं सारी चीज़ा हमने देख लिए तो इसको फटा-फट से एक बार नूट करिए हैं